फिफ्थ क्वेश्चन में भी हमें क्या करना है, जो गिवन फ्रैक्शन है उसको सिंपलेस्ट फॉर्म में करना है, लेकिन इस बार हमारे पास मिक्स्ड फ्रैक्शन में टर्म्स आई है। तो फर्स्ट ए पार्ट में देखो आपके पास फ्रैक्शन में क्या दे रखा है, four one by three plus two one by three. अब हम इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई करते हैं। मिक्स्ड फ्रैक्शन को कैसे करते हैं, मतलब फोर होल नंबर है यहाँ पे, four four whole one by three है plus two whole one by three है। तो इसको इम्प्रॉपर में करने के लिए हम क्या करेंगे, होल नंबर को मल्टीप्लाई करते हैं हम डिनोमिनेटर से, प्लस में हम उसमें न्यूमरेटर ऐड करते हैं वन और अपॉन में आता है हमारा डिनोमिनेटर। प्लस सेकंड फ्रैक्शन में भी होल नंबर क्या है हमारे पास टू, उसको मल्टीप्लाई करेंगे डिनोमिनेटर से यानी थ्री, प्लस में उसमें न्यूमरेटर ऐड करेंगे वन और अपॉन में डिनोमिनेटर हमारे पास क्या है थ्री है। अब इसको थोड़ा सा सोल्व करते हैं, फोर को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे हमारे पास आएगा ट्वेल्व प्लस वन अपॉन में थ्री प्लस थ्री टू जा क्या होगा सिक्स प्लस वन अपॉन में थ्री। इसको आगे सिंप्लीफाई करेंगे हम तो हमारे पास क्या आएगा, ट्वेल्व में वन प्लस करेंगे हम, इस वाले फ्रैक्शन को कर रहे हैं यहाँ पे, इस वाले फ्रैक्शन को, तो इसमें क्या आ रहा है हमारे पास ट्वेल्व में वन ऐड करेंगे हमारे पास आ गया थर्टीन अपॉन थ्री प्लस, अब हम क्या करें ये वाली सेकंड फ्रैक्शन इसको सिंप्लीफाई करते हैं, सिक्स में वन ऐड करेंगे हमारे पास आएगा सेवन अपॉन में थ्री। अब यहाँ पे आप देख रहे हो कि अब आपकी थोड़ी सिंपल फ्रैक्शन हो गई, मतलब कॉमन दोनों का डिनोमिनेटर सेम हो गया, तो अब डिनोमिनेटर को कॉमन करेंगे, डिनोमिनेटर आ गया थ्री, फर्स्ट न्यूमरेटर यानी थर्टीन प्लस में सेकंड न्यूमरेटर यानी सेवन, और थर्टीन में सेवन ऐड करेंगे हमारे पास आएगा ट्वेंटी अपॉन में थ्री, तो ट्वेंटी अपॉन में थ्री क्या आ गई आपकी सिंपलेस्ट फ्रैक्शन। अब जो आपके पास सिंपलेस्ट फ्रैक्शन आई, आप इसको क्या कर सकते हैं, हमारे आंसर में इसको मिक्स्ड फ्रैक्शन में कन्वर्ट करके दे रखा है, तो हम इसको आगे सॉल्व कर लेते हैं। मतलब हम ट्वेंटी को क्या करेंगे, थ्री से डिवाइड करेंगे, थ्री सिक्स जा क्या होता है हमारे पास, थ्री सिक्स जा एटीन, ट्वेंटी में से एटीन माइनस करेंगे हमारे पास बचेगा टू। तो अब हम अपने आंसर को मिक्स्ड फ्रैक्शन में कन्वर्ट करते हैं। कन्वर्ट करने के लिए हमें क्या करना होता है, जो हमारे पास क्वोशेंट आया उसको होल नंबर बनाते हैं, जो डिनोमिनेटर आया उसको हम न्यूमर, जो रिमाइंडर आया उसको हम न्यूमरेटर बनाते हैं, अपॉन में जो जो हमारा डिवाइजर है उसको डिनोमिनेटर बनाते हैं। तो अब हमारे पास ये सिंपलेस्ट फॉर्म अगर मिक्स्ड फ्रैक्शन में लिखेंगे तो हमारे पास क्या आ गई, six whole two upon three. B part करते हैं। बी पार्ट में हमें फ्रैक्शन में मिक्स्ड फ्रैक्शन ही गिवन है, five whole one by four plus one whole one by four. सबसे पहले इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई करेंगे। सिंप्लीफाई करने के लिए क्या करते हैं, होल नंबर है फाइव को मल्टीप्लाई करेंगे डिनोमिनेटर से फोर, प्लस में न्यूमरेटर वन है ऐड करेंगे अपॉन में फोर, प्लस में सेकंड में भी यही करेंगे, होल नंबर क्या है वन, डिनोमिनेटर से मल्टीप्लाई करेंगे वो है हमारे पास फोर, प्लस में न्यूमरेटर हमारे पास क्या है वन और अपॉन में डिनोमिनेटर फोर। अब इसको पहले इसको सिंप्लीफाई करते हैं, फोर फाइव जो हमारे पास फोर को फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे हमारे पास क्या आएगा ट्वेंटी प्लस में वन अपॉन में फोर। दूसरी फ्रैक्शन को अगर हम सॉल्व करें तो हमारे पास क्या है फोर वन जा फोर प्लस वन अपॉन में फोर। थोड़ा सा और सिंप्लीफाई करेंगे, ट्वेंटी में वन ऐड करेंगे हमारे पास आएगा ट्वेंटी वन अपॉन में फोर, प्लस में फोर में वन ऐड करेंगे, हमारे पास आएगा फाइव अपॉन में फोर। अब इसको सिंप्लीफाई, अब आप यहाँ पे देखोगे कि आपके डिनोमिनेटर सेम हो रहे हैं तो डिनोमिनेटर को हम कॉमन डिनोमिनेटर बोल बना लेते हैं, यानी फोर। और अब आपके पास फर्स्ट न्यूमरेटर यानी ट्वेंटी वन प्लस में सेकंड न्यूमरेटर यानी फाइव। ट्वेंटी वन में फाइव को ऐड करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा, ट्वेंटी सिक्स अपॉन में फोर। ये अब हमारे पास फ्रैक्शन आ गया है ट्वेंटी सिक्स अपॉन फोर। सबसे पहले हम इसको थोड़ा सा रिड्यूस करेंगे टू के टेबल से। टू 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 जा ट्वेंटी फोर, टू वन जा टू, टू थ्री जा सिक्स। और रिड्यूस करने के बाद हमारे पास क्या फ्रैक्शन आई है, थर्टीन अपॉन में टू, यानी सिंपलेस्ट फ्रैक्शन तो हमारे पास आ गई है। लेकिन हमें क्या करना है, आंसर किसमें निकालेंगे हम, मिक्स्ड फ्रैक्शन में। तो मिक्स्ड फ्रैक्शन में निकालने के लिए हम क्या करेंगे, थर्टीन को टू से डिवाइड करेंगे। टू सिक्स जा क्या होता है हमारे पास ट्वेल्व, थर्टीन में से ट्वेल्व माइनस करेंगे हमारे पास बच गया है वन रिमाइंडर। अब हम इसको मिक्स्ड फ्रैक्शन में लिखेंगे। मिक्स्ड फ्रैक्शन में जो हमारे पास क्वोशेंट आता है उसको हम क्या बनाते हैं, होल नंबर, यानी सिक्स हमारा होल नंबर हो गया। रिमाइंडर होता है उसको न्यूमरेटर बनाते हैं यानी वन, और डिवाइजर्स को हम क्या बनाते हैं, डिनोमिनेटर, तो वो हो गया टू। तो six whole one by two हमारा क्या आ गया इसका सॉल्व करने के बाद सिंपलेस्ट फॉर्म में answer in the mixed form. C part करते हैं। सी पार्ट में हमारे पास क्या है, फ्रैक्शन अगेन मिक्स्ड फॉर्म में है, seven whole one by eight plus three whole number five by eight. तो सबसे पहले हम इसको इम्प्रॉपर में कन्वर्ट करेंगे। इम्प्रॉपर में कन्वर्ट करने के लिए सेम हमें फॉर्मूला अप्लाई करना है। होल नंबर को डिनोमिनेटर से मल्टीप्लाई करेंगे, प्लस में न्यूमरेटर उसमें ऐड करेंगे अपॉन में एट। तो seven multiply eight plus one हो गया, प्लस नेक्स्ट में भी थ्री हमारा होल है, मल्टीप्लाई करेंगे डिनोमिनेटर एट से, प्लस में उसमें हम फाइव ऐड करेंगे और अपॉन में हमारे पास डिनोमिनेटर में क्या है, एट है। अब इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई करेंगे, एट को सेवन से मल्टी सेवन से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा, फिफ्टी सिक्स प्लस में वन अपॉन में एट, प्लस सेकंड फ्रैक्शन को सिंप्लीफाई करते एट थ्री जा ट्वेंटी फोर प्लस में फाइव अपॉन में एट। अब हमारे पास नेक्स्ट स्टेप में हम इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई करेंगे, फिफ्टी सिक्स में वन ऐड करेंगे हमारे पास आएगा फिफ्टी सेवन अपॉन में एट, प्लस में ट्वेंटी फोर में फाइव ऐड करेंगे हमारे पास आएगा ट्वेंटी नाइन अपॉन में एट। अब आप देख रहे होगे कि आपके पास डिनोमिनेटर कॉमन हो गया है, तो आप क्या करोगे, दोनों का डिनोमिनेटर सेम था तो अब हम कॉमन डिनोमिनेटर लेंगे eight, first numerator fifty seven plus में सेकंड डिनोमिनेटर हमारे पास क्या है ट्वेंटी नाइन, और फिफ्टी सेवन में क्या करेंगे हम ट्वेंटी नाइन को ऐड करेंगे, हमारे पास आएगा मल्टी फिफ्टी सेवन में ट्वेंटी ट्वेंटी नाइन ऐड करने के बाद हमारे पास आएगा एट्टी सिक्स अपॉन में एट। अब आप इसको आप ये सिंपलेस्ट फॉर्म आ गई है, लेकिन अभी आप क्या कर सकते हो, इसको यहाँ से भी इसको मिक्स्ड फ्रैक्शन में कन्वर्ट कर सकते हो, थोड़ा सा रिड्यूस करके भी। तो मैं टू के टेबल से रिड्यूस कर रही हूँ, टू फोर जा एट, टू फोर जा एट, टू थ्री जा सिक्स। अब इसको रिड्यूस करने के बाद हमारे पास जो फ्रैक्शन आई है वो क्या आ गई है, फोर्टी थ्री अपॉन में फोर सिंपलेस्ट फॉर्म में। अब हमें इसको क्या करना है, मिक्स्ड फॉर्म में कन्वर्ट करना है।
फोर्टी थ्री को क्या करेंगे हम, फोर से डिवाइड करेंगे तो फोर टेन जा क्या होता है हमारे पास फोर्टी, और फोर्टी थ्री में से हमारे पास फोर्टी को माइनस करेंगे हम तो हमारे पास बचेगा थ्री। तो अब इसको मिक्स्ड फ्रैक्शन में लिखने के लिए हम क्या लिखते हैं, कोशेंट को हम होल नंबर बनाते हैं यानी टेन, रिमाइंडर हमारे पास क्या है थ्री, अपॉन में डिनोमिनेटर डिवाइजर यानी फोर, तो टेन थ्री बाई फोर आपकी क्या आ गई है सिंपलेस्ट फ्रैक्शन। लास्ट पार्ट करते हैं इसका डी पार्ट। डी पार्ट में हमारे पास अगेन मिक्स्ड फ्रैक्शन गिवन है और मिक्स्ड फ्रैक्शन में क्या है two whole number one by ten plus three whole three by ten. अब हम इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई करेंगे यानी इम्प्रॉपर में कन्वर्ट करेंगे तो होल नंबर यानी टू को मल्टीप्लाई करेंगे डिनोमिनेटर से टेन प्लस में न्यूमरेटर करेंगे वन है हमारे पास ऐड और अपॉन में टेन प्लस में ऐसे ही सेकंड फ्रैक्शन को कन्वर्ट करेंगे, होल नंबर क्या है थ्री, उसको मल्टीप्लाई करेंगे डिनोमिनेटर यानी टेन से प्लस में उसमें न्यूमरेटर करेंगे जो कि हमारे पास थ्री है अपॉन में टेन। टू को टेन से मल्टीप्लाई करेंगे हमारे पास आएगा ट्वेंटी प्लस में वन अपॉन में टेन, ये नेक्स्ट स्टेप में करेंगे हम। प्लस थ्री को टेन से मल्टीप्लाई करेंगे थर्टी प्लस में थ्री अपॉन में टेन। थोड़ा सा और सिंप्लीफाई करेंगे तो ट्वेंटी वन, ट्वेंटी में वन ऐड करेंगे हमारे पास आ गया twenty one upon ten, plus में थर्टी में थ्री ऐड करेंगे हमारे पास आ गया थर्टी थ्री अपॉन टेन। यहाँ से अगर आप देखोगे तो आपके पास क्या आ रहा है, कॉमन डिनोमिनेटर आ रहा है यानी टेन हमारे पास कॉमन डिनोमिनेटर आ गया है, तो ट्वेंटी वन प्लस में थर्टी थ्री दोनों न्यूमरेटर्स को ऐड कर देंगे हम। ट्वेंटी वन में थर्टी थ्री को ऐड करेंगे तो हमारे पास आएगा फिफ्टी फोर अपॉन में टेन। अब हम क्या कर सकते हैं, इसको हम थोड़ा सा यहीं पे रिड्यूस करेंगे टू की टेबल से, तो टू फाइव जा टेन, टू टू जा फोर एंड टू सेवन जा फोर्टीन। तो रिड्यूस करने के बाद जो आपके पास फ्रैक्शन आई है सिंपलेस्ट फॉर्म में वो क्या आ गई है ट्वेंटी सेवन अपॉन में फाइव। अब हम इसको क्या करेंगे, आगे मिक्स्ड फ्रैक्शन में कन्वर्ट करेंगे। तो हमारे पास क्या आ गया ट्वेंटी सेवन को हम क्या करेंगे फाइव से डिवाइड करेंगे, फाइव फाइव जा क्या होता है हमारे पास ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी सेवन में से ट्वेंटी फाइव माइनस करेंगे हमारे पास टू बचेगा रिमाइंडर। अब इसको मिक्स्ड फॉर्म में लिखते हैं। मिक्स्ड फॉर्म में लिखने के लिए सबसे पहले हम क्वोशेंट लिखते हैं। क्वोशेंट हमारा होल नंबर बनेगा यानी फाइव, अब न्यूमरेटर बनेगा रिमाइंडर यानी टू अपॉन में डिवाइजर यानी फाइव। तो सिंपलेस्ट फॉर्म में हमारे पास जो फ्रैक्शन आई है वो क्या आ गई है five whole two by five. अब हमारा सिक्स्थ क्वेश्चन करते हैं। सिक्स्थ क्वेश्चन में हमें क्या करना है, solve the following and write them in their simplest form. Same इसमें भी हमें क्या करना है, मिक्स्ड फ्रैक्शन में गिवन है फ्रैक्शन, सबसे पहले हम उनको सोल्व करेंगे और फिर उसको मिक्स सिंपलेस्ट फॉर्म में कन्वर्ट करेंगे। तो फर्स्ट इक्वेशन हमारे पास सिक्स, फर्स्ट फ्रैक्शन है सिक्स टू Six whole two upon three minus two whole one upon three. तो सबसे पहले हमारे पास जो फ्रैक्शन गिवन है हम इसको इम्प्रॉपर में कन्वर्ट करेंगे। इम्प्रॉपर में कन्वर्ट करने के लिए मैंने अभी फिफ्थ जब हमने क्वेश्चन किया था तब भी बताया था आपको कि जो होल नंबर होता है उसको मल्टीप्लाई करते हैं डिनोमिनेटर से, यानी सिक्स को मल्टीप्लाई करेंगे थ्री से, प्लस में जो हमारे पास न्यूमरेटर होता है यानी टू हमारे पास न्यूमरेटर होता है, न्यूमरेटर है प्लस में टू करेंगे और अपॉन में थ्री यानी डिनोमिनेटर, माइनस का साइन कंटिन्यू रहेगा। सेकंड में हमारे पास होल नंबर में क्या है टू, मल्टीप्लाई करेंगे डिनोमिनेटर से जो हमारे पास है थ्री, प्लस करेंगे न्यूमरेटर यानी वन अपॉन में हमारे पास डिनोमिनेटर। अब इसको सोल्व करेंगे हम, सिक्स थ्री जा क्या होता है हमारे पास एटीन प्लस में टू अपॉन में थ्री, माइनस का साइन कंटिन्यू, थ्री टू जा सिक्स प्लस में वन अपॉन में थ्री। थोड़ा सा और सोल्व करेंगे इसको, एटीन में टू प्लस करेंगे हमारे पास आएगा ट्वेंटी अपॉन में थ्री, माइनस में सिक्स में वन ऐड करेंगे हमारे पास आएगा सेवन अपॉन में थ्री। अगर आप यहाँ पे देखो तो आपके पास क्या आ रहा है, दोनों ही फ्रैक्शंस के डिनोमिनेटर सेम है। तो अब हम इसको क्या करेंगे, इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई करेंगे, मतलब डिनोमिनेटर को कॉमन कर देंगे थ्री, फर्स्ट न्यूमरेटर यानी ट्वेंटी माइनस सेकंड न्यूमरेटर यानी सेवन, और ट्वेंटी में से सेवन को माइनस करेंगे हमारे पास क्या आएगा थर्टीन अपॉन में थ्री। ये हमारे पास क्या आ गई है, सिंपलेस्ट फॉर्म आ गई है। लेकिन हमें क्या करना है, जैसे हमारा क्वेश्चन में फ्रैक्शन हमारे पास मिक्स्ड में था तो हम इस आंसर को भी क्या करेंगे, मिक्स्ड फ्रैक्शन में कन्वर्ट करेंगे, यानी हम थर्टीन को थ्री से डिवाइड करेंगे। थ्री फोर जा क्या होता है हमारे पास ट्वेल्व, थर्टीन में से ट्वेल्व माइनस करेंगे हमारे पास वन क्या बचेगा रिमाइंडर। और अभी बताया था मैंने आपको कि जब मिक्स्ड फ्रैक्शन में लिखते हैं तो क्वोशेंट हमारे पास क्या है फोर, वो हमारा होल नंबर बन जाता है, जो रिमाइंडर आया है वन वो हमारा न्यूमरेटर, और जो डिवाइजर होता है यानी यहाँ पे थ्री है वो हमारा बन जाएगा डिनोमिनेटर। तो अब इसका simplest form in mixed form क्या आया है हमारे पास four whole one upon three. अब इसका बी पार्ट करते हैं। बी पार्ट में हमें फ्रैक्शन में क्या दे रखा है, two whole four upon five minus one whole one upon five. सबसे पहले हम क्या करेंगे, मिक्स्ड फ्रैक्शन को अपनी इम्प्रॉपर में कन्वर्ट करेंगे। इम्प्रॉपर में कन्वर्ट करने के लिए होल नंबर यानी टू को मल्टीप्लाई करेंगे डिनोमिनेटर से यानी फाइव, और उसमें प्लस करेंगे न्यूमरेटर यानी फोर, अपॉन में हमारे पास डिनोमिनेटर आ जाएगा फाइव। माइनस करेंगे अगेन नेक्स्ट होल फ्रैक्शन में हमारे पास क्या है, नेक्स्ट फ्रैक्शन में होल नंबर हमारे पास है वन, होल नंबर को मल्टीप्लाई करेंगे डिनोमिनेटर से यानी फाइव, प्लस में न्यूमरेटर वन है हमारे पास ऐड करेंगे और इसको फोर से डिवाइड कर देंगे डिनोमिनेटर से। अब इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई करेंगे, फाइव को टू से मल्टीप्लाई करेंगे हमारे पास आएगा टेन प्लस में फोर अपॉन में फाइव, नेक्स्ट माइनस का साइन कंटिन्यू रहेगा। नेक्स्ट फ्रैक्शन में फाइव वन जा फाइव प्लस वन अपॉन में डिनोमिनेटर यानी फाइव। इसको थोड़ा सा और सिंप्लीफाई करेंगे तो टेन में फोर ऐड करेंगे हमारे पास आएगा फोर्टीन अपॉन में फाइव, माइनस फाइव में वन ऐड करेंगे हमारे पास आएगा सिक्स अपॉन में फाइव। अब आप यहाँ पे क्या ऑब्जर्व कर रहे हो कि दोनों में ही डिनोमिनेटर हमारे पास सेम है यानी फाइव फाइव है, तो डिनोमिनेटर को कॉमन कर देंगे।
कॉमन करने के बाद हमारे पास डिनोमिनेटर में आ गया five, first numerator fourteen minus second numerator यानी सिक्स, और जब हम फोर्टीन में से सिक्स को माइनस करेंगे तो हमारे पास क्या बचेगा, एट, एट अपॉन में फाइव। तो अब हमारे पास सिंपलेस्ट फॉर्म में फ्रैक्शन क्या आ गई, एट अपॉन फाइव। लेकिन हमारे पास जो फ्रैक्शन गिवन थी वो किसमें थी, मिक्स्ड फॉर्म में थी, तो हम अपने आंसर को भी मिक्स्ड फॉर्म में कन्वर्ट करेंगे। तो एट को हम क्या करेंगे, फाइव से डिवाइड करेंगे। फाइव वन जा फाइव, एट में से फाइव को माइनस करेंगे, हमारे पास बचेगा थ्री रिमाइंडर। अब आपको बताया था क्वोशेंट जो होता है यानी वन हमारे पास क्वोशेंट है वो बन जाएगा होल नंबर, डिनोम रिमाइंडर में हमारे पास थ्री है वो हमारा न्यूमरेटर बन जाएगा, और जो डिवाइजर है यानी फाइव वो हमारा डिनोमिनेटर बन जाएगा। तो सिंपलेस्ट फॉर्म में हमारे पास आंसर क्या आ गया है, one whole three by five. C part करते हैं। सी पार्ट में हमें फर्स्ट फ्रैक्शन दे रखी है eight seven by twelve minus three whole five by twelve. तो सबसे पहले हमारे पास जो मिक्स्ड फ्रैक्शन है हम इसको क्या करेंगे, इम्प्रॉपर में कन्वर्ट करेंगे। इम्प्रॉपर में कन्वर्ट करने का फॉर्मूला क्या होगा, एट को मल्टीप्लाई करेंगे डिनोमिनेटर यानी ट्वेल्व से, प्लस में न्यूमरेटर यानी सेवन को ऐड करेंगे, अपॉन में हमारे पास क्या आ जाएगा डिनोमिनेटर यानी ट्वेल्व। माइनस का साइन कंटिन्यू रहेगा। अब की बार थ्री होल नंबर है उसको मल्टीप्लाई करेंगे डिनोमिनेटर से यानी ट्वेल्व से, प्लस में उसमें फाइव ऐड करेंगे, अपॉन में हमारे पास आ जाएगा ट्वेल्व डिनोमिनेटर। अब एट को ट्वेल्व से मल्टीप्लाई करते हैं तो हमारे पास आता है नाइन्टी सिक्स प्लस में सेवन अपॉन में ट्वेल्व, माइनस का साइन कंटिन्यू, ट्वेल्व को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे हमारे पास आएगा थर्टी सिक्स और प्लस में हम क्या करेंगे फाइव अपॉन में ट्वेल्व। थोड़ा सा और सिंप्लीफाई करेंगे इसको, नाइन्टी सिक्स में जब सेवन को प्लस करेंगे हमारे पास आएगा वन हंड्रेड थ्री अपॉन में ट्वेल्व, माइनस का साइन, थर्टी सिक्स में फाइव ऐड करेंगे हमारे पास आएगा फोर्टी वन अपॉन में ट्वेल्व। अब आप देख रहे होगे हमारे पास दोनों में ही डिनोमिनेटर सेम आ रहा है, तो हम क्या करेंगे डिनोमिनेटर को कॉमन करेंगे यानी ट्वेल्व और न्यूमरेटर फर्स्ट वन हंड्रेड थ्री में से माइनस करेंगे न्यूमरेटर सेकंड यानी फोर्टी वन। वन हंड्रेड थ्री में से फोर्टी वन को माइनस करेंगे तो हमारे पास बचेगा सिक्सटी टू अपॉन में ट्वेल्व। ये आपके पास सिंपलेस्ट होल नंबर आ गई, लेकिन आपका आंसर किसमें था, मिक्स्ड फॉर्म में था, तो हम इसको क्या अभी इसके बाद हम इसको मिक्स्ड अभी ये और डिवाइड हो सकता है सिक्सटी टू अपॉन में ट्वेल्व, तो हम क्या करेंगे इसको टू से डिवाइड करेंगे। अभी ये हमारा और रिड्यूस हो जाएगा, हम इसको टू की टेबल से रिड्यूस करेंगे, तो रिड्यूस करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा टू सिक्स जा ट्वेल्व, टू थ्री जा सिक्स एंड टू वन जा टू, यानी हमारे पास सिंपलेस्ट फॉर्म में जो फ्रैक्शन आई है वो क्या आ गई थर्टी वन अपॉन में सिक्स। लेकिन अभी आप क्या करोगे इसको अभी मिक्स्ड में कन्वर्ट करेंगे, क्योंकि हमारी जो फ्रैक्शन थी वो मिक्स्ड फॉर्म में थी। थर्टी वन को हम क्या करेंगे सिक्स से डिवाइड करेंगे, सिक्स फाइव जा क्या होता है हमारे पास थर्टी, और थर्टी वन में से थर्टी जाएगा तो हमारे पास वन रिमाइंडर बचेगा। अब फ्रैक्शन में मिक्स फॉर्म में करने के लिए हम क्वोशेंट यानी फाइव है उसको होल नंबर बनाते हैं। रिमाइंडर में हमारे पास वन है वो न्यूमरेटर बनेगा, और डिवाइजर में हमारे पास क्या है सिक्स, वो क्या बन जाएगा आपका डिनोमिनेटर। तो जो आपकी सिंपलेस्ट फॉर्म में लास्ट पार्ट डी पार्ट करते हैं इस क्वेश्चन का। फ्रैक्शन दे रखे thirty eight whole eleven upon eighteen minus fifteen whole seven upon eighteen. सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसको होल इम्प्रॉपर में कन्वर्ट करेंगे। इम्प्रॉपर में कन्वर्ट करने के लिए क्या करेंगे, हम होल नंबर यानी थर्टी एट को मल्टीप्लाई करेंगे डिनोमिनेटर से यानी एटीन, प्लस में न्यूमरेटर इलेवन ऐड करेंगे अपॉन में एटीन, माइनस में सेकंड फ्रैक्शन में भी फिफ्टीन हमारे पास होल है उसको मल्टीप्लाई करेंगे डिनोमिनेटर से यानी एटीन और उसमें प्लस करेंगे न्यूमरेटर सेवन अपॉन में एटीन। अब यहाँ पे थर्टी एट को जब हम एटीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास आएगा सिक्स हंड्रेड एटी फोर प्लस में इलेवन अपॉन में एटीन, माइनस नेक्स्ट फ्रैक्शन में हमारे पास क्या आएगा, फिफ्टीन को जब हम एटीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास आएगा टू हंड्रेड सेवेंटी प्लस में सेवनटीन अपॉन में एटीन। अब इसको थोड़ा सा और सिंप्लीफाई करेंगे, सिक्स हंड्रेड एटी फोर में जब हम इलेवन ऐड करेंगे तो हमारे पास आएगा सिक्स नाइन्टी फाइव अपॉन में एटीन माइनस में टू हंड्रेड सेवेंटी में हम कित हम टू हंड्रेड सेवेंटी में सॉरी यहाँ पे हमें सेवन ऐड करना था। टू हंड्रेड सेवेंटी में जब हम सेवन ऐड कर, करेंगे तो हमारे पास आएगा two hundred seventy seven upon में एटीन। अब यहाँ से अगर आप देखोगे तो आपके पास दोनों में डिनोमिनेटर सेम आ रहा है, तो मतलब हम क्या करेंगे, डिनोमिनेटर को कॉमन कर देंगे एटीन। फर्स्ट न्यूमरेटर हमारे पास है six hundred ninety five minus second numerator हमारे पास क्या है टू हंड्रेड सेवेंटी सेवन। इसको माइनस करने के बाद में हमारे पास सिक्स हंड्रेड नाइन्टी फाइव में से टू हंड्रेड सेवेंटी सेवन माइनस करेंगे तो हमारे पास आएगा फोर हंड्रेड एटीन अपॉन में एटीन। अब ये हमारे पास किसके टू के टेबल से रिड्यूस हो जाएगा, टू नाइन जा एटीन, टू टू जा फोर, ज़ीरो टू नाइन जा एटीन। तो आपके पास जो फ्रैक्शन आई है वो क्या आ गई है टू हंड्रेड नाइन अपॉन में नाइन। लेकिन हमें क्या करना है, हमें अपने आंसर को किस में निकालना है, मिक्स्ड फॉर्म में निकालना है। तो हम क्या करेंगे, टू हंड्रेड नाइन को किससे डिवाइड करेंगे, नाइन से। नाइन टू जा एटीन, ट्वेंटी में से एटीन को माइनस करेंगे हमारे पास बचेगा टू, नाइन हम नीचे उतारेंगे और अगेन टू नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन, और ट्वेंटी नाइन में से जब ट्वेंटी सेवन को माइनस करेंगे तो हमारे पास क्या बचेगा, थ्री रिमाइंडर में बचेगा। अब हम इसको क्या करेंगे, मिक्स्ड फ्रैक्शन में लिखेंगे। मिक्स्ड फ्रैक्शन के लिए जो क्वोशेंट आता है यानी ट्वेंटी थ्री, वो हमारा होल नंबर बन जाएगा। जो रिमाइंडर आया है वो हमारा न्यूमरेटर यानी रिमाइंडर आया हमारे पास थ्री, वो न्यूमरेटर अपॉन में डिवाइजर जो होता है वो डिनोमिनेटर। तो इसका आंसर मिक्स्ड फॉर्म में हमारे पास क्या आएगा, twenty three whole three by nine.
सेवन्थ क्वेश्चन करते हैं। सेवन्थ क्वेश्चन में हमारे पास क्या दे रखा है कि about seven by three by ten of earth surface is covered by land. हमारे अर्थ का जितना भी सरफेस है उसका थ्री बाई टेन पार्ट हमारे पास लैंड से कवर्ड है और जो बचा है वो पानी से कवर्ड है। तो आपको वाटर की फ्रैक्शन निकालनी है कि भाई अर्थ का कितना पार्ट हमारा वाटर से कवर्ड है। तो सबसे पहले इसमें हम लिखते हैं कि लेट अर्थ सरफेस, जो अर्थ सरफेस है उसको हम क्या मान लेते हैं, अर्थ सरफेस को हम फर्स्ट एक में वन मान लेते हैं कि हमारे पास कंप्लीट एक फ्रैक्शन है पूरा अर्थ का सरफेस। अब हम लिखेंगे earth surface covered by land. Land से कितना कवर्ड है, कवर्ड है हमारे पास अर्थ का surface is equal to three by ten, three by ten. अब अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन क्या कह रहा है हमें कि हमें वाटर का सरफेस निकालना है, फ्रैक्शन ऑफ वाटर सरफेस। इसको निकालने के लिए हम क्या करेंगे, जैसे आपने मान लिया कि ये पूरी अर्थ है हमारी, इसके कितने पार्ट्स हो गए, टोटल पार्ट्स इसको कितने पार्ट्स में डिवाइड किया गया है, सपोज टेन पार्ट्स में डिवाइड किया गया है ऐसे, और उसके कितने पार्ट्स हैं हमारे पास, थ्री पार्ट्स किससे कवर्ड है, लैंड से कवर्ड है। तो जो बच गए पार्ट वो हमारे पास किससे कवर्ड हो जाएंगे, वाटर से। किससे कवर्ड हो जाएंगे, वाटर से। तो हमें क्या करना है, टोटल पार्ट्स में से हम क्या माइनस करेंगे, थ्री बाई टेन यानी लैंड का पार्ट माइनस कर देंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा। तो अब इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई करते हैं क्वेश्चन को। टोटल पार्ट को हमने पूरा अर्थ सरफेस के पार्ट को मैंने वन माना है, उसमें से माइनस करेंगे हम लैंड के पार्ट को यानी थ्री बाई टेन फ्रैक्शन में। अब मैंने पहले भी बताया था जिसके नीचे कुछ नहीं होता यानी डिनोमिनेटर नहीं होता, उस फ्रैक्शन के नीचे हम वन डिनोमिनेटर लगा देते हैं। अब अगर अब आपको देखो यहाँ पे अगर हम एलसीएम की बात करें, वन और टेन का यहाँ पे एलसीएम ले तो एलसीएम हमारे पास क्या आएगा, one multiply ten is equal to ten. LCM कितना आ गया हमारे पास, टेन। मतलब हमें क्या करना है, दोनों फ्रैक्शंस के डिनोमिनेटर को सेम करना है। तो फर्स्ट फ्रैक्शन जो है आपके पास वन अपॉन वन, इसमें आपको डिनोमिनेटर को टेन बनाना है, तो आप डिनोमिनेटर को भी टेन से मल्टीप्लाई करोगे और न्यूमरेटर को भी टेन से मल्टीप्लाई करोगे। मल्टीप्लाई करने के बाद आपके पास फ्रैक्शन क्या आई है, टेन अपॉन में टेन। अब इसको वन बाई वन की इस जगह पे पुट करोगे आप, टेन अपॉन में टेन माइनस थ्री अपॉन में टेन। अब यहाँ से अगर हम देखें तो हमारे पास क्या आ रहा है, दोनों ही डिनोमिनेटर सेम आ रहे हैं। तो हमें क्या करना है, नेक्स्ट स्टेप में अपना डिनोमिनेटर को कॉमन करना है। अब हम अपने डिनोमिनेटर को कॉमन करेंगे तो हमारे पास डिनोमिनेटर में क्या आ गया, टेन। फर्स्ट न्यूमरेटर हमारे पास क्या है, टेन, माइनस में सेकंड न्यूमरेटर हमारे पास क्या है, थ्री। अब टेन में से थ्री को माइनस करोगे आपके पास क्या आएगा, सेवन अपॉन में टेन। तो जो सेवन अपॉन में टेन फ्रैक्शन आई है वो आपकी किससे कवर्ड है, अर्थ सरफेस किससे कवर्ड है, बाय वाटर।
क्वेश्चन नंबर एट्थ करते हैं, लास्ट क्वेश्चन है इस एक्सरसाइज का। एक musical programme was three one by six hours long. एक कोई म्यूजिकल प्रोग्राम था वो कितना लंबा चला है, three whole one upon six hours तक चला है। जब the first musical piece lasted one upon six hour, जो म्यूजिक का फर्स्ट पीस था वो कितने घंटे चला है, वन अपॉन सिक्स आवर चला है। And the intermission also lasted one upon six hour, और बीच में जो इंटरवल हुआ वो भी वन बाई सिक्स आवर का हुआ। तो how long was the rest of the programme, तो बचा हुआ प्रोग्राम कितना लॉन्ग हुआ हमें वो फाइंड आउट करना है। तो हम अपना क्वेश्चन सोल्व करना स्टार्ट करते हैं। अब सोल्व करते हैं ना क्वेश्चन को, तो सबसे पहले हम लिखेंगे ड्यूरेशन ऑफ म्यूजिकल प्रोग्राम कितना था हमारा, थ्री वन अपॉन में सिक्स आवर का था। फर्स्ट म्यूजिकल पीस कितने टाइम के लिए था हमारा, वन अपॉन सिक्स आवर था। और इंटरमिशन कितने का हुआ हमारे पास, वन अपॉन सिक्स आवर का ये भी। अब हमें बताना है कि ड्यूरेशन ऑफ रेस्ट प्रोग्राम, तो हम क्या करेंगे, जो हमारे पास ड्यूरेशन ऑफ प्रो-, म्यूजिकल प्रोग्राम था हमारा मिक्स्ड फ्रैक्शन में, इसको सबसे पहले हम इम्प्रॉपर में कन्वर्ट करेंगे। इम्प्रॉपर में कन्वर्ट करने के लिए हम थ्री को मल्टीप्लाई करेंगे सिक्स से, यानी होल नंबर को डिनोमिनेटर से प्लस में न्यूमरेटर वन अपॉन में सिक्स। सिंप्लीफाई करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा, सिक्स थ्री जा एटीन और वन एटीन में वन प्लस करेंगे नाइनटीन अपॉन में सिक्स। तो जो टोटल ड्यूरेशन था प्रोग्राम का वो हमारे पास आ गया नाइनटीन अपॉन सिक्स। हमें क्या निकालना है, ड्यूरेशन ऑफ रेस्ट प्रोग्राम निकालना है। अब तो जो हमारे पास टोटल म्यूजिकल प्रोग्राम का ड्यूरेशन था वो क्या था, नाइनटीन अपॉन में सिक्स। उसमें से माइनस करेंगे हम फर्स्ट म्यूजिकल पीस लास्टेड, वो था हमारे पास वन अपॉन सिक्स। फिर उसमें से माइनस करेंगे हम इंटीमेशन लास्टेड, जो वो भी हमारे पास क्या था, वन अपॉन सिक्स। अब यहाँ पे अगर आप देखोगे तो आपके पास क्या आ रहा है, सारे के सारे कॉमन डिनोमिनेटर आ रहे हैं सिक्स, तो nineteen minus one first second numerator है, थर्ड न्यूमरेटर भी हमारे पास क्या है, माइनस वन। अब आ, अभी हम यहाँ पे हम क्या करेंगे, बोर्ड मास को यूज़ करेंगे। नाइनटीन में से सबसे पहले हम क्या करेंगे, माइनस वन करेंगे, तो हमारे पास क्या आएगा, एटीन माइनस वन अपॉन में सिक्स। अब अगेन हमारे पास नेक्स्ट स्टेप में बोर्ड मास यूज़ होगा। एटीन में से वन को माइनस करेंगे तो हमारे पास बचेगा सेवनटीन अपॉन में सिक्स। अब ये हमारे पास सिंपलेस्ट फॉर्म तो आ गई है, लेकिन हमें क्या करना है, इसको मिक्स्ड फॉर्म में कन्वर्ट करना है। तो मिक्स्ड फॉर्म में कन्वर्ट करने के लिए हम क्या करेंगे, सेवनटीन को सिक्स से डिवाइड करेंगे। सिक्स टू जा क्या आएगा हमारे पास, ट्वेल्व। फिफ्ट सेवनटीन में से ट्वेल्व को माइनस करेंगे, हमारे पास क्या बचेगा, फाइव रिमाइंडर बचेगा। अब इसको मिक्स्ड फॉर्म में कन्वर्ट करने के लिए मैंने कन्वर्ट हमने डिवाइड तो कर दिया है। अब मिक्स्ड फॉर्म में लिखेंगे कैसे, जो हमारे पास क्वोशेंट आता है वो होल नंबर बनता है यानी टू, जो रिमाइंडर आता है वो हमारे पास न्यूमरेटर बनता है यानी फाइव, अपॉन में जो डिवाइजर होता है वो क्या बन जाता है, डिनोमिनेटर यानी सिक्स। तो हमारे पास जो इसका आंसर आया है duration of rest programme in mixed form वो क्या है, two whole five upon six hour.